बच्चे देखिए ध्यान से, अब आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि अगर अपना मास डिस्ट्रीब्यूशन यानी कि द्रव्यमान का वितरण कंटिन्यूअस हो, लगातार हो, जैसे कि मेरे पास ये पेन है, आप देख सकते हैं इस पेन के ऊपर हर जगह द्रव्यमान उपस्थित है। ये डस्टर ले लें, इस डस्टर के ऊपर भी हर जगह द्रव्यमान उपस्थित है, यहाँ भी द्रव्यमान, यहाँ भी द्रव्यमान, हर जगह द्रव्यमान है। तो ऐसी परिस्थिति में अगर हमारे पास ऐसा है, ऐसी स्थिति है, तो किस प्रकार से हम इस वस्तु का द्रव्यमान देखेंगे। तो ये मान सकते हैं कि ये वस्तु जो है कई सारे छोटे-छोटे पार्टिकल, छोटे-छोटे कणों से मिलकर बनी है। कोई बुराई नहीं है इस बात को मानने में। तो मान लीजिए मेरे पास कुछ ऐसा ही सिस्टम है, ये एक सतत द्रव्यमान वितरण है, ठीक है, मतलब कोई बॉडी है, सॉलिड बॉडी है, ठोस बॉडी है, या प्लेन हो सकता है, ठीक, इस तरीके की चीज है, या कोई एक लाइन भी, लाइन पर भी लगातार द्रव्यमान हो सकता है। भाई द्रव्यमान का वितरण किस तरीके से हो सकता है, या तो एक रेखा पे हो जाए तो ये हो जाएगा रेखीय वितरण। अब या फिर क्या हो जाए, एक क्षेत्रफल पे द्रव्यमान का वितरण हो जाए, एक पृष्ठ पे हो जाए। ये पृष्ठ दो तरीके के हो सकते हैं, कर्व पृष्ठ भी हो सकता है, या फिर ये आपका बच्चों कैसा हो सकता है, कर्व के अलावा ये पॉसिबल है आपका सिंपल प्लेन, जैसे कि ये डस्टर का पृष्ठ कह दूं, इस पे द्रव्यमान का वितरण, यानी कि कोई एक तख्ती कह दें, प्लेट कह दें, इसकी बात कर लें, रेक्टेंगुलर शीट कह दें, शीट कह दें, मेटल शीट कह दें, उसकी बात हो गई, ठीक। तो इसे हम कहते हैं क्षेत्रीय वितरण। द्रव्यमान का यहाँ पे क्या हुआ, क्षेत्रीय वितरण हुआ। अब और द्रव्यमान कैसे हो सकता है, किसी पूरे आयतन में हो, जैसे ठोस गोला हो, ठोस सिलेंडर हो आपका, या फिर कोई भी ठोस चीज है, ठीक है, तो ठोस शंकु हो, ठीक, ठोस अर्धगोला हो, तो इस परिस्थिति में आपका द्रव्यमान जो है पूरी तरीके से वितरित है, आयतन में वितरित है। तो हम यहां पर बच्चों क्या कहेंगे, आयतन वितरण। ये देखिए इसके कोऑर्डिनेट हो गए, ये भाई मूल बिंदु है, इसके कोऑर्डिनेट जीरो कॉमा जीरो कह दिया, ये एक्स कॉमा वाई हो गया। अब कैसे निकालूं, मैं ये कह सकता हूं भाई ये जो आपकी वस्तु है अनंत कणों से मिलकर बनी है, कितने कणों से मिलके बनी है? अनंत छोटे छोटे कणों से मिलके बनी है। मान लिया किसी एक कण का द्रव्यमान mi है, ठीक, तथा उसका जो स्थिति सदिश है वो ri है। द्रव्यमान क्या है? Mi है, और mi क्या है? एक बहुत छोटा कण, mi का जो मान है बहुत छोटा है, mi is tending towards infinity, माफ कीजिएगा, is tending towards zero, शून्य की तरफ जा रहा है mi। तो बच्चों ऐसी परिस्थिति में क्या होगा? ऐसी परिस्थिति में देखिए, अगर मुझे लिखना है द्रव्यमान केंद्र का स्थिति सदिश, तो मैं क्या लिखूंगा? Summation M I R I vector, और नीचे क्या लिख दूंगा? टोटल मास। इस बॉडी का एक टोटल मास भी तो होगा m। भाई एम आई बहुत छोटा कण है, ठीक है, बहुत छोटा है, इसका मास लगभग लगभग शून्य की तरफ अग्रसर है बच्चों। तो ऐसी परिस्थिति में मैं कह सकता हूं, अब ये इत-, कितने कण हैं? अनंत कण हैं, गिने नहीं जा सकते, अनंत कण है। तो देखिए ये वाली जो चीज है ना आपकी ऊपर वाली, ये चीज जब यहां पर एम आई एक बहुत छोटी वैल्यू हो जाए और ये समेशन आपका अनंत के लिए हो जाए, इंटीग्रेशन यानी कि समाकलन में बदल जाती है, और आपके सामने तब पोजीशन जो वेक्टर है Center of Mass का, द्रव्यमान केंद्र का स्थिति सदिश जो है वो हो जाता है आपका समेशन हटा के यहाँ पे हम बेटा क्या लगा देते हैं, इंटीग्रेशन। और ये बहुत छोटा है तो बहुत छोटे के लिए हम dm का यूज करते हैं, dm r vector divided by m। मतलब क्या है, इस अब मास को हमने क्या दिया, इस स्थिति को हम परिवर्तित कर दे रहे हैं, तो क्या कह दिया हमने, क्या करा, इस बॉडी का कोई एक छोटा सा मास एलिमेंट ले लिया जिसको dm कहा। इस dm मास एलिमेंट का जो पोजीशन वेक्टर है वो r vector है, ठीक है बच्चों। तो इस परिस्थिति में ये dm हमारा जो Center of Mass होगा, इस बॉडी का जो Center of Mass की पोजीशन वेक्टर होगा, ये हो जाएगा r dm, r vector dm, और टोटल मास को भी तो ऐसे लिख सकते हो इंटीग्रेशन की फॉर्म में dm। ये यहां पर आपका जो dm है वो आपकी वस्तु का कुल द्रव्यमान है। तो ये आ गया। अब इस तरीके से निकाल सकते हैं। तो हमने पहले ये नोट कर लिया। अब मान लीजिए मुझे एक्स कोऑर्डिनेट निकालना हो Center of Mass का या वाई कोऑर्डिनेट निकालना हो, तब क्या करेंगे, पहले इसे नोट कर लीजिए, फिर मैं इसे रब कर देता हूं और वो समझाता हूं। तो फटाफट इसे नोट करिए बच्चों।
आइए देखिए Center of Mass का जो है आपका उसके पोजीशन वेक्टर का एक्स कोऑर्डिनेट कैसे निकालें। तो x coordinate Center of Mass का ऐसे लिखेंगे एक्स dm, वही सारी चीजें बच्चों। चलो मैं करके बता दूं एक बार आपको, अगर लग रहा हो कि सर ये कैसे लिख दिया, तो हमने कह दिया भाई पोजीशन वेक्टर है ना Center of Mass का, ये हो गया आपका x C M I cap Y C M J cap Z C M K cap, ये पोजीशन वेक्टर हो गया आपका Center of Mass का। इसके बाद क्या करते हैं बच्चों, देखो अब हम क्या लिखेंगे, आर सी एम का मान क्या है, आर वेक्टर dm इंटीग्रेशन पूरी बॉडी का मास। अब आर वेक्टर भी कुछ इस तरीके से लिखा जा सकता है, देखो ये बराबर किसके हो गया, ये बराबर हो गया भाई आर वेक्टर, मान लीजिए इस आर, इस बिंदु द्रव्यमान के या dm मास का जो कोऑर्डिनेट है वो है x comma y comma z, तब हम इसे लिखेंगे x i cap plus y j cap z k cap. भाई यही तो लिखेंगे, अरे यही लिखेंगे बच्चों, क्योंकि ये स्थिति सदिश है। अरे किसी बिंदु के अगर आपको कोऑर्डिनेट दे रखे हो तो स्थिति सदिश इसी तरीके से लिखते हैं। तो बेटा जे हो गया आपके। अब नीचे क्या लिख रहे थे हम लोग, नीचे लिख रहे थे टोटल मास। अच्छा अब क्या कर लोगे, आई कैप वालों को कंपेयर करोगे, तो आई कैप वालों को कंपेयर करने पे क्या लिखोगे, एक्स सी एम, और यहाँ पर भाई एक्स इंटू डी एम आएगा, एक्स इंटू डी एम और नीचे टोटल मास आएगा। अब क्या करोगे, जे कैप वालों को कंपेयर करोगे, ये रहा जे कैप वाई सी एम और क्या आएगा वाई इंटू डी एम और इंटीग्रेशन का साइन। तो आपका वाई सी एम कितना आ गया बेटा, वाई सी एम आ गया आपका, हाँ ये हो गया आपका वाई डी एम बटे टोटल मास। जेड सी एम कितना होगा बेटा, जेड सी एम, इसी तरीके से के कैप वालों को कंपेयर कर लोगे तो जेड डी एम इंटीग्रेशन बटे टोटल मास। तो देखो आपको Center of Mass के एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट निकालना आ गए, आ गए नहीं आ गए। अब देखो ये इस तरीके से हम कैसे Center of Mass निकालते हैं, पहले उसको समझेंगे, फिर इसके बाद क्या कोई ऐसा शॉर्टकट तरीका है जिससे हम Center of Mass को समझ सके, अच्छा यहाँ पर ही लाई करता होगा Center of Mass. तो पहले एक एग्जाम्पल देखते हैं, एक रॉड को देखते हैं, इसका Center of Mass कहाँ होगा इसको कैलकुलेट करते हैं। इतना नोट करिए, फिर हम उसे भी कैलकुलेट करते हैं बच्चों। अब देखिए मान लीजिए एक रॉड रखी है, अब इस रॉड का कुल मास यानी कि कुल द्रव्यमान जो है वो कैपिटल एम है, इसकी कुल लेंथ जो है कैपिटल एल है। इस रॉड का हम द्रव्यमान केंद्र की स्थिति जानना चाहते हैं, इस रॉड का द्रव्यमान केंद्र कहाँ होगा।
तो देखिए एक बात को जरा ध्यान से सोचिएगा कि द्रव्यमान केंद्र कहाँ हो सकता है। द्रव्यमान केंद्र हमेशा सिमेट्रिक या तो प्लेन पे होगा, या सिमेट्रिक पॉइंट पे होगा, या सिमेट्रिक एक्सिस पे होगा, लाइन पे होगा। यानी कि या तो आपकी सममित अक्ष पे होगा, एक रेखा पे होगा, या सममित समतल पे होगा, या फिर सममित बिंदु पे होगा। यानी कि जिस बिंदु के चारों तरफ पूरी बॉडी एक जैसी लगे, जिससे हम कहीं भी देखें तो हमें बॉडी का पूरा द्रव्यमान एक जैसा बटा हुआ दिखाई दे, तो उस बिंदु पर ही ज्यादातर आपका पॉइंट ऑफ सिमेट्री पर ही आपका ज्यादातर द्रव्यमान केंद्र सतत आ, आपका सतत द्रव्यमान वितरण में देखा जाता है। ठीक है, तो इसको पहले समझ लेते हैं भाई, इसका कैलकुलेट करते हैं तो क्या प्रोसीजर है। सबसे पहले हम एक चीज निकालेंगे कि एकांक लंबाई पर कितना द्रव्यमान है, जिसे हम कहेंगे लीनियर मास डेंसिटी, रैखिक द्रव्यमान घनत्व। तो सबसे पहले लैम्डा मैंने कहा क्या है, एकांक लंबाई पर द्रव्यमान का मान। कितना द्रव्यमान है बच्चे एकांक लंबाई पर, ये देखते हैं। तो भाई कुल लंबाई आपकी कितनी है, एल है, कुल द्रव्यमान कितना है, एम है। तो आपका लैम्डा यानी कि लैम्डा जिसे हम कह रहे हैं भाई आपका रैखिक द्रव्यमान घनत्व, तो ये एम बाई एल हो गया, इसे लिख लेते हैं रैखिक द्रव्यमान घनत्व, ये आपका हो गया लैम्डा। ठीक है बच्चों, आसान चीजें हैं यहां तक कि कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है। अब आगे की बात देखो, अब हमने क्या करा, इस पर यहां से x दूरी पर एक छोटी सी लंबाई ली, बहुत छोटी सी, कितनी लंबाई है वो, dx लंबाई है। कितनी, dx लंबाई बच्चों, ये हमने कितनी लंबाई ली है, बहुत छोटी सी dx। तो इस कह दिया, और इस dx लंबाई पर जो द्रव्यमान उपस्थित है वो dm है। तो भाई एकांक लंबाई पर अगर लैम्डा द्रव्यमान है तो dx लंबाई पर कितना होगा बच्चों, लैम्डा इंटू dx। ठीक है, तो आपका dx लंबाई पर कितना द्रव्यमान होगा, लैम्डा इंटू dx, जो कि क्या है, dm है। तो dm बराबर आ गया आपका लैम्डा इंटू dx। ठीक, अब लैम्डा आपका कितना है बच्चों, ये है m by L into d x।
अब आपको देखना है द्रव्यमान केंद्र का एक्स कोऑर्डिनेट, तो क्या लिखेंगे भाई, हम लिखेंगे एक्स dm बटे कुल द्रव्यमान। एक्स dm कितना है, एक्स तो एक्स ही रहा, dm है आपका m बटे l dx capital M, और यहाँ पे अब x का मान देखो कहाँ से चालू हुआ है x, भाई कहाँ से छड़ शुरू हुई है, जीरो से, और कहाँ समाप्त हो रही है, L पर, तो लगा देंगे जीरो से L तक, ठीक है। तो इस m से m गया, यहाँ आ गया x dx बटे L, जीरो से L, इसका समाकलन एक्स स्क्वायर बाई टू और लिमिट यानी कि सीमा जीरो से L, तो ये हो गया भाई एल स्क्वायर, टू एल को ऐसे ले लें, एल स्क्वायर माइनस जीरो, और ये हो गया L square by two L, एक गया एल बाई टू आया। तो हमारे पास बच्चों देखो द्रव्यमान केंद्र का एक्स कोऑर्डिनेट आ गया। कहां पर स्थित है ये, आपके मध्य रॉड का जो मध्य बिंदु है, ये जो रॉड का मध्य बिंदु है एल बटे दो, इस पर है हमारा Center of Mass, ठीक है, इस पर उपस्थित है बच्चों हमारा Center of Mass. तो एक हमने बहुत अच्छी चीज अभी सीखी। अब इसका कौन सा आसान तरीका है कैलकुलेट करने का, इसको भी जानेंगे। पहले इसे नोट तो कर लो, आगे आता हूं बताता हूं शॉर्टकट मेथड कैसे, कौन सी एक्सिस, क्या सममिति अक्ष, ये सब जानेंगे। पहले नोट करो। तो बच्चों अब जानते हैं कि भाई Center of Mass को कैसे और आसानी से समझा जा सकता है। तो अगर देखिए आपके पास कोई ऐसी बॉडी है जिसमें सिमेट्री एग्जिस्ट करती है, सिमेट्री का मतलब सममिति एग्जिस्ट करती है, जितना, जैसे कि मैं कहूं कि ये एक लाइन है, ये रेखा है, तो इस रेखा के इतना जितना भाग इधर है उतना ही भाग इधर है, तो हम कह सकते हैं ये फिगर इस एक्सिस के अबाउट, इस अक्ष के दोनों तरफ सममित है, सिमेट्रिक है, एक जैसी है, समरूप है, ठीक है। तो इस बात को आप समझे। तो अब हम क्या कहते हैं कि अगर हमें सिमेट्री मिल जाए तो ज्यादातर आपका जो द्रव्यमान केंद्र है, Center of Mass है, उस रेखा पर या प्लेन पर या बिंदु पर स्थित होता है जिसके चारों तरफ जो है फिगर या बॉडी आपकी समरूप होती है, उसी के ऊपर स्थित होता है। उदाहरण से समझते हैं, जैसे कि आपका एक रिंग है, अगर हम रिंग की बात करें तो रिंग जो है अपने जो इसका केंद्र है इसके चारों तरफ क्या होता है, समरूप होता है, एक जैसा होता है। तो यहां पर आपका Center of Mass, ये आपका क्या हो गया, ये बिंदु आपका क्या हो गया, पॉइंट ऑफ सिमेट्री हो गया, तो इस पॉइंट ऑफ सिमेट्री के दोनों तरफ मतलब आप देखें फिगर एक जैसी है, कहीं भी देखें फिगर एक जैसी है, तो इसी पे Center of Mass स्थित होता है। अगर एक और उदाहरण से समझे, जैसे एक आपके पास वर्ग है, एक जैसे मेटल की शीट है जैसे वर्ग के आकार में काटा गया है, तो इसका कहाँ होगा पॉइंट ऑफ सिमेट्री? तो देखो बेटा इसका पॉइंट ऑफ सिमेट्री वहाँ होगा जहाँ पर इसके दोनों विकर्ण यानी कि दोनों डायगोनल कट करते हो, तो यहीं पर इसका स्थित होता है Center of Mass. आसान बात है ना। अब देखो जैसे रॉड बताई थी मैंने, रॉड का जो है इसके मिड पॉइंट पे होगा, एल बाई टू पर होगा, ठीक, अगर कुल लंबाई एल है। और आपका ध्यान रखिएगा मास डिस्ट्रीब्यूशन एक जैसा होना चाहिए, यूनिफॉर्म मास डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए, यानी कि एक समान द्रव्यमान का वितरण होना चाहिए, तभी ये स्थिति है, ठीक। अब जैसे आपका एक हमने ले ले खोखला गोला ले लो या ठोस गोला ले लो, तो इस खोखले गोले का या ठोस गोले का जो पॉइंट ऑफ सिमेट्री है वो इस गोले का केंद्र होगा, गोले का केंद्र होगा, तो यही होता है इसका Center of Mass. तो हमें समझ में आया कि आपका जो Center of Mass है वो कहाँ होता है, उस एक्सिस पर या उस पॉइंट पर या उस प्लेन में स्थित होता है जिसके चारों तरफ फिगर यानी कि बॉडी का आकृति एक जैसी होती है, ठीक है। तो इस पॉइंट को समझे, लेकिन ये कौन से कॉन्टिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन वाली चीजों के लिए है जहाँ पर सिमेट्री एग्जिस्ट करती है, और ऐसा जरूरी नहीं है कि वही स्थित हो जहाँ पर फिगर सिमेट्रिक हो, ऐसा जरूरी नहीं है बच्चों कि वहीं स्थित हो जहाँ पर फिगर सिमेट्री हो, लेकिन अगर आपको सिमेट्री दिख रही है किसी बॉडी में तो वहाँ पर स्थित होगा, अगर नहीं दिख रही तो ऐसा कोई जरूरी बात नहीं कि वहीं स्थित होगा, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा। अब हम भिन्न भिन्न जो आकृति के, भिन्न भिन्न आकृति के जो द्रव्यमान हैं, ठीक है, उनका Center of Mass कहाँ स्थित होगा इसके बारे में पढ़ेंगे। तो इसे फटाफट नोट करिए बच्चों। तो बच्चों देखो आपके सामने एक पूरी टेबल है, ठीक है, भिन्न भिन्न आपकी जो बॉडीज हैं या फिर डिफरेंट तरीके की आकृति की जो आपकी वस्तुएँ हैं, इन वस्तुओं का द्रव्यमान केंद्र कहाँ स्थित होता है ये जानना चाहते हैं। तो देखो अगर आपका पूरा वलय जैसे चूड़ी हो गई, कड़ा हो गया एक जैसा, साइकिल का पहिया हो गया एक जैसा, उसमें तीलियाँ वीलियाँ नहीं ले रहा हूँ मैं, केवल रिम की बात कर रहा हूँ, ठीक। तो ऐसी वस्तुओं का जो द्रव्यमान केंद्र है वो उसका कहाँ होता है, सेंटर पे ही होता है, उसके केंद्र पे ही होता है। अब आपका आधा होता, आधा काट दिए, आधा होता तो आधा यानी कि सेमी सर्कुलर रिंग है ये, अर्धवलय। तो इसका जो Center of Mass है, देखो ये आपका सममित अक्ष है, वाई एक्सिस जो है सिमेट्रिक एक्सिस है, इसके इधर भी एक जैसी इधर भी एक जैसी, तो यहाँ पर ही स्थित होगा Center of Mass. और यहाँ से कितनी दूरी पर है ये वाई सी एम, यानी कि इसके जो केंद्र है इससे कितना दूरी, वाई सी एम जिसकी वैल्यू है टू आर बटे पाई। अब आप सोच रहे होगे सर ये आर क्या है, तो आर जो है इसकी त्रिज्या है, ये आर है। इसी तरीके से आपकी डिस्क, सीडी देखी ना सीडी, तो उस डिस्क का एकदम एकदम गोल पत्ती, जैसे केक लाते होगे तो केक के नीचे क्या आती है, लगी हुई तख्ती आती है ना गोल सी, तो फिर वो क्या है आपकी डिस्क कहलाएगी। इस डिस्क का अगर पूरी डिस्क है तो उसका तो सेंटर पे होगा, लेकिन अगर आधी डिस्क है तो जैसे हम बोलेंगे सेमी सर्कुलर डिस्क, तो इसका कहाँ होता है, देखो अगर इसकी आर आपकी क्या है, त्रिज्या है, तो यहाँ पर स्थित होगा आपका Center of Mass. देखो फिर से आपका कौन सी सिमेट्रिक एक्सिस, इस रे, इस रेखा के दोनों तरफ फिगर एक जैसी है, आकृति एक जैसी है, इसका मतलब यह है कि आपका जो Center of Mass है बच्चों यहीं स्थित है, ठीक। और वो कितना वाई सी एम, वाई सी एम की वैल्यू कितनी है फोर आर, आर जो कि त्रिज्या है बटे तीन पाई। आपके पास आधा खोखला गोला है, खोखला गोला यानी कि जैसे बॉल होती है, गेंद होती है, आधी काट ली, तो इसका आपका द्रव्यमान केंद्र कहाँ होगा, तो इसका द्रव्यमान केंद्र आर बटे दो पर होता है, ठीक। जो इसका सेंटर रहा होगा ना खोखले गोले का सेंटर या गोले का पूरा सेंटर, उससे नीचे आर बटे दो पर होता है। अब देखो आपको आसानी से पता चल गया। हमें एक बात और समझ में आ रही है, ये जरूरी नहीं है कि द्रव्यमान केंद्र पर कोई द्रव्यमान हो, ऐसा जरूरी नहीं है। देखो भाई नीचे है खोखला गोला, कोई द्रव्यमान थोड़ी है, पर वहां पर इसका जो है द्रव्यमान केंद्र स्थित है। इसी तरीके से आपकी ये रिंग है, आधी रिंग, तो यहाँ हवा में है, तो ऐसा जरूरी नहीं है कि आपका वस्तु का जो द्रव्यमान केंद्र हो वो वस्तु पर स्थित हो, ऐसा जरूरी नहीं है। अब देखो आपके पास अब आधे खोखले गोले की बात कर ली, अगर पूरा होता तो वो तो केंद्र पे ही रहता। अब ठोस गोला है, एकदम काट दिए, भरा हुआ गोला था अंदर से, जैसे मेटल का कोई गोला है आधा काट दिए, तो उसका द्रव्यमान केंद्र कहाँ होगा, उसका द्रव्यमान केंद्र होता है तीन आर बटे आठ। ये तीन आर बटे आठ है, यहां से तीन आर बटे आठ है बच्चों अर्ध ठोस गोले का द्रव्यमान केंद्र, ठीक है, इसे याद रखिएगा। अब अगर मान लो आपके पास कोई त्रिभुजीय प्लेट है, त्रिभुजीय प्लेट है, तख्ती है, ठीक, कि आपने क्या किया, जैसे यही प्लेन है, इसमें से त्रिभुज आकार की निकाल ली, जिसकी हाइट तो एच है और बेस टू बी है, ठीक, आधार जिसकी लंबाई कितनी है, ऊंचाई कितनी है, एच है और आधार टू बी है, तो ऐसे का इसके आधार से यहां से एच बाई थ्री दूरी पर होता है इसका क्या चीज, द्रव्यमान केंद्र। अब मान लो आपके पास कोई खोखला गोला है, गोला होता है ना, खोखला गोला है, माफ कीजिएगा बच्चों, खोखला शंकु है, गोला नहीं, खोखला शंकु है। शंकु जैसे जोकर वाली टोपी देखी होगी जो बर्थडे पे लगा दिया जाता है, बर्थडे बॉय पे, जैसे ऐसे खींच के इलास्टिक छोड़ देते, चोट भी बहुत जोर की लगती है। मेरे साथ मेरे दोस्तों ने किया था।
बहुत तकलीफ हुई। खैर अपनी पढ़ाई पे वापस आते हैं बच्चों। तो देखो यहाँ पे क्या है, जैसे ये खोखला शंकु है तो इसका खोखले शंकु का भी इसके आधार से एच बाई थ्री ऊंचाई पर स्थित होता है इसका द्रव्यमान केंद्र। यहाँ पर एच जो है इसकी कुल ऊंचाई है, एच जो है इसकी कुल ऊंचाई है। अब मान लो आपके पास ठोस शंकु होता तो ठोस शंकु यानी कि एकदम सॉलिड शंकु है, तो ठोस शंकु का जो द्रव्यमान केंद्र होता है उसके यहाँ बेस से एच बाई फोर दूरी पर होता है। तो ये हमें याद करने हैं। देखो इसका डेरिवेशन निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है, अभी आवश्यकता नहीं है। जब हम एडवांस के लिए जाएंगे तो मैं इसका डेरिवेशन आप लोगों को करा दूंगा। अभी हम सवालों को देखेंगे, अभी हमें ये याद रखना है, इसके ऊपर आधारित सवालों को देखेंगे, अभी इसका डेरिवेशन करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है बच्चों, तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इंटरेस्टिंग पॉइंट के साथ physics के मैं आऊँगा। अभी मैं चलता हूँ दोस्तों, मेहनत से पढ़ो प्यारे बच्चों, मेहनत से पढ़ो। मेरा नाम तो पता है ना, बार बार बताने की जरूरत, चलो याद कर लो। मेरा नाम है सिद्धार्थ हरितश। बाय बाय, टाटा, जय हिंद।